देखिए मंगल पांड़ जी आपके स्वास्त विभाग में कितने रहतार है बिहार में जो जिसका सेशन 18-20 है और यह बाइस होने जा रहा है चार साल होने के बाद भी एक्जाम नहीं हुआ चलिए एक कुछ शात रहे हैं उसे बात करते हैं क्या ना में आपका मेरे नाम विका सका भी जाया होगा अपि लोग बताएं सरम तो मुझ ऊच्शन कोर्स चार साल का चार साल का कोर्स है है क्या कों यह टो सरकार से जवाब चाहता हूं सरकार है कि कौन देगा हम लोग बाइटके क्या करेंगे घरजगा लग जो गलों को जी स्टिवेंट के रूप मैं पैसा मिलना चाहिए लेकिन लोग को जैसे के साथ क्रेनिंग काम बी करवाया जाता वो को घिता ही है अभी तक 19 बैच का परिणाम नहीं जारी हुई है बताइए हम लोग क्या करेंगे इसमें बात करते हैं या पर बैठे हुए उसे भी बात करते हैं क्या नाव है मैं गया मेडिकल से हूँ गया मेडिकल से आया हूँ हाँ सभी मेडिकल कोलेज के समस्या है और 2019 की एक्जाम हो चुकिया लेकिन अभी तक पर नाम गोसित नहीं हुई है अपको बता देगी इस समय का सबसे बड़ा खुलासा है जो बहुत मंगल पांडे जी स्वास के छेतर में बरे बरे दावे करते हैं कभी एकवार कोलेज्स भी आका भ्रहमन किजिए कि आपका कोलेज़् है कित्रिटला दिपी चलना है सेक्शन जो दो साल का है चार साल पांट साल में किलिया जारा है वह भी अभी कब होगा पता नहीं अभी तो परिनाम भी नहीं है किसको लेस्टे हैं शुखना नमस्कारण से पतना 2020 से हैं समस्षाइब 2020 मेरा 22 अभी तक फरस्ट यहां पर एक्जाम कंट्रों को दोरा देट नहीं जा रहे क्या गाइगा उनीस बैच वाले का जैसे कि जब और हम लोग को कई सीक्जाम होगा थारा बैच साथ वाले को साथ हुगा अभी तक कोई सब्सक्राइब कर हम लोग कि हाँ पर दरनापरदस प्रेटर क्या बैठे हुआ है अब हैं इससे पहले हो धो धोग हो अधा होगी और हो कुछ नहीं होता है सब्सक्राइब है घ्जाम देख्जाम हम लोग क्या क्वालिफाइब करके आते हम लोग बता है है कि टाइम पे जैसे सेशन होना चीए सेड्यूलेट ना डिले चल रहा अभी मेरा सेशन नहीं सकीज अभी मैं 22 में हूँ अभी तक मेरा फास्ट एर एक्जाम हुआ है जिसका की रिजल्ड भी परिनाम घोशित नहीं हुआ अब बताये इस तरह अगर सरकार इस तरह से हम लोगों को पर ध्यान नहीं देगी जो सेशन दो साल का किलियर होना चीए वहां टाइम पॉंस साल लग रहा है तो इस तरह का हमारा भविश के साथ खिलवार हो रहा है जि जो भी हमारी मांग है उनको सरकार से नर्म निमेदान है कि हमारी मांग को जल से जल पूरी करें टाइम पे उसका परिनाम घोशित करें ताके बच्चा अपने टाइम पिरियड में पास आउट हो करके कहीं भी जॉब के लिए वह अपना अपर्चुनिटी मिले और जॉब प सुधार होता तो आपको ता स्वीर सामने नजर नहीं आता चलिए और कुछ अत्राय हैं उसे बात करते हैं क्या नाव है अपका कुस्बू कुसी का अब किसको लगत से हैं पीमच से ट्वेंटी बैस है मेरा यहां पर मतलब कोर्स दो साल का है और अभी तक कोर्स फॉर्म तक सब्सक्राइब करते हैं अगर दो साल एक्स्ट्रा जाता है तो उसका खर्चा काउंट देगा रहने का पतना में मीनिमम एक वेक्ति के रहने का खर्चा मीं 6-7,000 रुपया है आखिर हुआ भरेया काउंट और जो मंगल पांडे जी एतने बरे बरे दावे करते हैं डबल इंजन की सरकार की सुवास्तिर छेतर में सुधार हो रहा है कहां से सुधार होगा आपका तो कॉलेज इतना लेट चल आ है सेशन तो अच्छे मेडिकल जो इस्ट्रेंट है कहां से पास आउट कर पाएंगे फिलाल खावर में इतना ही बने डरे रहे हैं टूटे के निवाद